गुट मॉर्निंग इस्टूडेंट तोड़ेंट आइ विल टेच यू हाव तू मेक रेक्टेंगल सेख मास्ट, सो लेस्ट स्टाट, मास्ट के लिए हमें एक क्लॉथ चाहिए थर्टी फाइब बाइ फिप्टीन का, हम इसको फोल्ड करेंगे, उसके वाद इसके तीनों कॉर्णनर को इस तरह से सिलेंगे, उल्टी तरफ से सिला जाएगा कपड़ा, चाहिए तो मसीन से सिलेंगे, मसीन से सिलना ज्यादा वैटर रहेगा, है कि दूज हो लाएगा कורी तो मसीन से सिलेंगे, एक तरफ से थोड़ा सा पार्ट खुला देने देंगे, जिससे हम इसे फोल्ड करें, अब इसे उल्टी तरफ से फोल्ड करते हैं, सीधा करने के बार इस पे हलकी प्रेस करेंगे, इस तरह से सारे कॉर्णनर को प्रेस करते जाएंगे, सिलाई को मिला के प्रेस केयर फुली करें, मिला करते हैं, प्रेस करेंगे, झाल मिरा देंगे, साथ कि जाएंगे, तरह से पुली क्पसर हो जाएंगे, जागे और तरहा ह। इसको इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे प्रेस कर लेंगे जिसे आपको शिलाई में प्रावलम नहों और फिनिसिंग आती है को इस तरह से बीच से चिल लेंगे अब कपड़े को सीधा रखके इसमें पलेटे लदेंगे तीन पलेटे आएंगे इसे ध्यान से सुलेंगे प्रौवर्स बढसे डिलेगे दोलेगे इस तरह से तीनों पलेट हैं सिल लेंगे पहले हाथ से और इसी तरह से दूसरी तरफ भी इसी साइज की पलेवर लेंगे यह पलेटर सही नहीं है इस तरह से प्रेश से एक बार इसी क्लीज बना लेंगे इस बात कर ध्यान दखें कि पलेटर एक बरावर हैं अब इसको दूसरी तरफ से भी सेम सिलाई लगा लें कर दो कर दो दो कि अचल्च मॉण कि प्रेशन अचलिए यह रावर लें अचल्च मॉण की अचल्च मॉण अब जो इसमॉल पत्ती ली थे उसे इस तरह से साइट से लगाएंगे यह दोना साइट से लगाए जाएंगे इस तरह से अब जो इलाश्यक हमने जोर के रखी थी उसको लाइक दिस स्मॉल पत्ती के बीच में लगाकर साइट से मशीन से सिलाई लगा लेगे इसी तरह से दूसी तरफ भी शिलाई लगा लेंगे अब हम इसको फिनिसिंग दे देंगे हम इसी तरह से लेडी श्यको लेडै लेड़ हम लगा लगारे लेड लेड़ाएंगा इस तरह से लेड हम लेड़ के लेड़ाएंगे